सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस ते नोटिफिकेशन असलाम अलेकुम नाजरीन टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूँ रुखसाश हैजाद सब्सक्राइश शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइन्स कोरोना के वार में तेजी आ गई मुल्क में गुजिश्टा 24 घंटों के दौरान मजीद 54 अफराद हलाक हो गए जबकि एक ही दिन में 2363 नए केसिस रिजिस्ट्रेट कर दिये गए वजिराजम इम्राण खान पाक अमरीका तालुकात मजीद मुस्तगिन बनाने के खुआहां पाकिस्तान ने भार्टी प्रोपेगेंटे को मुस्तरित कर दिया मौलाना फजल रह्मान खसारे में जाएंगे मर्यम नवास की मजीद जाएदादें निकलने वाली हैं विफा की वजिर दाखला कहते हैं पासपोर्ट में चिप लगा कर ई-पासपोर्ट करने जा रहे हैं फारंण फंडिंग केस में स्क्रूटनी कमेटी की कारवाई अवामी सता पर नहीं हो सकती एलेक्शन कमिशन ऑफ पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया आज ये अपनी करीबी फार्मेसी से खरीदें या हमारी वेबसाइट पर ओडर करें www.kreenish.com कैनिडा में आपके पास डॉक्टर और लॉयर होना बहुत जरूरी है हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसा नाम जो है रॉलाइबल, ट्रस्टवर्दी और ओनेस लॉफरम अफ शिखाशारदा 905-956-6699 पर फैमिली लॉफ, रियल एस्टेट, विल्स और किसी भी तरह के एफिडेविट या पैरा लीगल प्रॉब्लम्स के लिए लॉफरम अफ शिखाशारदा 905-956-6699 पहली कंसल्टेशन विल्कुल फ्री है, कॉल लॉयर शिखाशारदा 905-956-6699 पाकिस्तान में कॉरोना वारिस से 54 अफराद चाब बहाग हो गए, जिसके बाद अमवाद की तादाद 11,157 हो गई पाकिस्तान में कॉरोना के तद्जीक शुदा केसिस की तादाद 5,27,146 हो गई मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में नैशनल कमार्ड एंड उपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादों शुमार के मताबिक गुजशता 24 घंटों के दारान 2,363 केसिस रिपोर्ट हुए पंजाब में 1,51,603 सिन में 2,38,470 खैबर पफटूंखा में 64,373 वलोचिस्तान में 18,670 गिलगित बलतिस्तान में 4,894 इसलामाबाद में 4,430 जबके आज़ाद कश्मीर में 8,706 केसिस रिपोर्ट हुए मुल्क भर में अब तक 75,25,432 अफराद के टेस्ट किये गए गुजशता 24 घंटों के दारान 43,744 नए टेस्ट किये गए अब तक 4,80,696 मरीज से हैत्याफ हो चुके हैं जबके 2,324 मरीजों की हालत तश्वीशनाख है पाकिस्तान में करोना से एक दिन में 54 अफराद जाबहक होए जिसके बाद वाइरस से मरने वालों की तादाद 11,157 हो गई पंजाब में 4,501, सिन में 3,843, खैबर पक्तुन खा में 1,811, इस्लामाबाद में 460, बलोचिस्तान में 1,92, गिलगित बलतिस्तान में 1,02 और आज़ाद कश्मीर में 248 मरीज से हाद दो बैठे वजिर आज़म इमरान खान ने 9 मंतखिब अमरीकी सदर जो बाइडन के हलफ उठाने पर उन्हें मुबारक बात पेश करते हुए तिजारत और सर्मायकारी समेट पाक अमरीका तालुकात मजीद मस्तहकिम बनाने पर जोड दिया है इस हवाले से मजीद जानते हैं वजीर आज़म इमरान खान ने 9 मंतखिब अमरीकी सदर जो बाइडन के हलफ उठाने पर उन्हें मुबारक बात पेश करते हुए तिजारत और सर्मायकारी समेट पाक अमरीका तालुकात मजीद मस्तहकिम बनाने पर जोड दिया है हफ्तावार मीडिया ब्रीफिंग में तर्जमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौदी ने शाहीन थिरी मेजायल के काम्याब तजर्पे पर काम को मुबारक बात पेश करते हुए कहा कि हम साइंसदानों इंजीनियर्स मुसलाफ वाच की काविशों को सरहते हैं तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अर्णब गोस्वामी चीट लीक ने भारती मकरू मनसूबों को मजीद बेनकाब किया है गोस्वामी चीट भारती हिंदत्वा तर्स हकूमत और मीडिया गड़ जोड का अकास है बी-जे-पी ने इंतखबात में काम्याबी के लिए पलवामा वाके को इस्तेमाल किया जोड़ पूर में 11 पाकिस्तानी हिंदों की पूर असरार हलाकत पर हिंदू ब्रादरी ने मुजहरा किया मगुजा कश्मीर में ने कानून में सेविल सर्विसिस को दीगर भारती कावनीं से मतरादिफ किया गया भारत का ये एकदाम बैनलाक्वामी कावनीं के सर्याम खिलाफ वर्जी है तर्जमान दफ्तर खारजा ने कहा कि पाकिस्तान ने तर्की, आजरबाइजान और पाकिस्तानी वज़राई खारजा की सैफरी की इजलास की मेजबानी की इन मुमालिक के वज़राई खारजा सैफरी की इजलास के लिए पाकिस्तान आए, तर्की और पाकिस्तान के दर्मियां तालिमी तावन पर मफाहमती यादाश पर दसकत किये गए आजरबाइजान के वज़रे खारजा को पाकिस्तानी हम मनसब ने नगोर्णो काराबाग की फतह पर मुबारक बात दी वज़राई खारजा शेख रशीद एमद ने का है कि मर्यम नवास फॉरन फंडिंग केस पढ़ लें या किसी से पढ़वा लें उनकी बहुत सारी जायदातیں निकल आएंगी फॉरन फंडिंग केस पानामा टू बनेगा मजीद जानते हैं इस डिपोर्ट में विफाकी वज़ीर दाखला शेख रशीद एमद ने कहा है कि फॉरन फंडिंग केस पानामा टू बनेगा और मर्यम नवास की बहुत सारी जायदादیں निकल आएंगी कराची में प्रेस कानफरेंस करते हुए विफाकी वज़ीर दाखला ने कहा कि उपोजीशन ने हमसे तावन किया हमने भी उनसे तावन किया लांग मार्श में इसी तरह तावन किया गया तो हम भी इसी तरह तावन करेंगे पहली बार किसी वज़ीर दाखला ने रेड जोन जाने की अजाज़त दी जो कुछ भी हो मौलाना फजुर्रह्मान सबसे ज़्यादा सियासी खसारे में रहने वाली शखस्यत होंगी सारे मामलात मौलाना के खाते में पढ़ने चार रहे हैं इन लोगों ने पहले भी मौलाना से हद किया था कि रेड जोन को हमने फ्री किया जी इसके सामने सुप्रीम कोर्ट भी थी हालांके बड़े तहफ़जात थे लेकिन इसके बावजूद उन्होंने भी टाइम पर खतम किया अपोजिशन ने भी तावन किया और हमारी तरफ से भी उन्हें पूरा तावन दिया गया अगर अपोजिशन इसी तरह का तावन लांग मार्च में करेगी तो हमारी तरफ से इसी किसम का तावन होगा वजीर दाखला ने तमाम तहसील हेड़कौर्टर्स में नादरा दफातिर खोलने का ऐलान करते हुए कहा कि एक लाग शेहरियों को रोजाना मौफ शनाख्ती कार्ड जारी करेंगे पासपोर्ट में चिप लगाने का फैसला किया है पासपोर्ट में चिप लगाकर ईपासपोर्ट करने जा रहे हैं शेहरियों की शिकायात भी दूर की जाएंगी बाद अज़ां विफाकी वजीर दाखला शेख रशीद ने कराची में रेंजर्स हेड़कौर्टर्स का दौरा भी किया रेंजर्स हुकान ने विफाकी वजीर दाखला को कराची में अमनो अमन की सुरतेहाल और रेंजर्स की जानब से उठाए जाने वाले अक्दमाद से मुतालग ब्रिफिंग दी कराची के अमन को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन अक्दमाद किये जाएंगे देशतगर्दी, जराइम के सद्देबाप और अमन की बहाली के लिए रेंजर्स का किरदार आहम है Election Commission of Pakistan ने वाज़े किया है कि फॉरेंड फंडिंग केस में स्कूरूटनी कमेटी की कारवाई अवामी सता पर नहीं हो सकती घर जरूरी और शवाहित के बगए तबसरों से गुरेस किया जाए मजीद जानते हैं इस डिपोर्ट में Election Commission of Pakistan ने वाज़े किया है कि फॉरेंड फंडिंग केस में स्कूरूटनी कमेटी की कारवाई अवामी सता पर नहीं हो सकती घर जरूरी और शवाहित के बगए तबसरों से गुरेस किया जाए फॉरेंड फंडिंग केस पर तरजमान Election Commission ने कहा है कि स्कूरूटनी कमेटी की फॉरेंड फंडिंग केस में कारवाई जारी है इस क्रूर्टनी कमेटी की कारवाई अवामी सता पर नहीं हो सकती घर जरूरी और शवाहित के बगए तबसरों से गुरेस किया जाए इस कैस की समात तमाम فरीकें के सामने हो रही है स्कूरूटनी कमेटी अपनी जामे सिफारिशाथ इलक्शन कमिशन को पेश करेगी कमीशन खुली समात में सिफारिशा दोनों पार्टियों को महया करेगा इलेक्शन कमीशन बगर किसी खौफ या दबाव के मैरिट पर फैसला करेगा ख्याल रहे गुजशता रोज वजीर आजम इम्रान खान का कहना था कि फॉरन फंडिंग केस की ओपन समात होनी चाहिए चैलेंज करता हूँ फॉरन फंडिंग केस टीवी पर बराहे रास दिखाया जाए फॉरन फंडिंग केस में पार्टी सरबराहों को बिठा कर केस सुनना चाहिए सियासी फर्ण रेजिंग सिर्फ तहरीक इंसाफ ने की ओवर सीज पाकिस्तानियों के भीजे गए तरसीराते जर से मल्क चलता है मजीद खबरे भी बुलिटन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बात